जैहिन सात्यों बेलकम टू सेल्प स्टेटी किलासेश विस्टुमिच जैन यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज फिर हमारी परियावन की कक्छा इस्टार होने वाली है तो सभी लोग वीडियो को लाइक करते हैं ठीक है और सभी को वीडियो को सेर भी अब दिया है इस पर आप किलिक करेंगे तो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट उपर खिलेगी ठीक है तो आप पूरे के पूरी वीडियो एक साथ देख सकते हैं फेस्बुक से जुड़ने के लिए सुमिच जैन और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए सर्च करना है आई एस स्टेडी ट्रेक और वीडियो को लाइक और सेयर अवस्य करना है रीट वाले रीट वाले सीटी एक्जाम बालों के लिए बहुत ही महत्पूर है तो इस परकार से सब्सक्राइब का बटन किलिक करें आल पर है ना बेल आइकन को दवा पर आल पर किलिक करना है परयावान सुरक्षा के लिए उल्लेखनी एक का रहे तू गोल्ड मेंड परुसकार दिया जाता है ठीक है अंगला प्रस्न है ग्रीन नोविल के रूप में जाना जाता है प्रस्न किरमांक दो तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा गोल्ड मेंड परुसकार गोल्ड मेंड जो परुसकार है ग्रीन नोविल परुसकार के रूप में जाना जाता है ठीक है याद रखना है गोल्ड मेंड परुसकार पाने वाले भारतिये हैं तो आपको बताना है प्रस्न किरमांक त तिन का उत्तर गोल्ड मैन पुरस्कार पाने वाले जो भारती हैं वो कौन-कौन से भारती हैं तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेधा पाटकर रासीदा वी चंपादेवी ऐम सी महता और रमेष अगरबाल तक है आप से सीधा सा क्वेषण पूछेज जाएगा निमनवै से बताईए इब किसको गोल्ड मैन पुरस्कार मिला है या फिर किसको गोल्ड मैन पुरस्कार नहीं मिला है तो मेदा पार्ट का राजदवी, चम्पादेवी, एमजी मेता, रमेशा करवाल एचीज आपको पता होने चाहिए, इन्हें गोल्ड मेंड पुरुसकार से नवाजा गया है अंगला कोस्चन देखेंगे, ग़िलोबल 500 पुरुसकार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है तब आपको बिल्को सही आंसर क्या होजएगा, सन्युक्त राश्ट परिया वरन कारिक्रम द्वारा ठीके ये जो है क्या किया जैता है UNEP द्वारा गिलोबल पास्तो प्रुस्कार प्रदान किया जाता है ठीके अंगला क्वेश्चन देखें बारत में सरवादिक जयोवित्ता पाई जाती है तो कहां पर पाई जाती है भारत में सरवादिक जयोवित्ता बताना है आपको प्रश प्रितीक प्रश्णिक्रमान 6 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 प्रश्णिक तो खाद सुद्धता का प्रतीक क्या है अभी हमने परेयावन सुद्धता का इको मार्क देखा अब खाद सुद्धता का प्रतीक तब आपका बिलकुँ सही आंसर होगा एग मार्क खाद सुद्धता का जो प्रतीक है वो क्या है एग मार्क ठीक है ABC protocol किसे कहा जाता है ABC protocol प्रेफने करमांक 8 तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा नागोया प्रोटोकाल को ABC protocol भी कहा जाता है ठीक है नागोया प्रोटोकाल को अंगला question लेक लेते हैं दोस्तों राष्टिय परियावण अभियांत्र की सोच संस्थान छेत्री केंद्र हैं तो कहां है राष्टिय परियावण अभियांत्र की सोच संस्थान की जो छेत्री केंद्र हैं वो कहां पर है प्रश्णिक रमांक 9 का उत्तर प्राइट होगा कोलकाता में हैं चिन्नई, यद्रवा, दिल्ली और मुंबई में अगर बात करें राष्टिय परियावण अभियांत्र की सोच संस्थान कहां पर है तब आपका उत्तर होता है कहां पर नागपुर में ठीक है लेकिन इसके जो छेत्री केंद्र हैं वो कोलकाता में भी हैं चिन्नई, यद्रवाद, दिल्ली और मुंबई में ठीक है अंगला कोश्चन ने बागों की गड़ना की जाती है कितने वर्स में की जाती है प्रश्न क्रमांग 10 तब आपका बिल्कु सही आंसर किता होगा प्रत्तेक चार वर्स में बागों की गड़ना की जाती है ठीक है प्रत्तेक चार वर्स में अंगला कोश्चन है जेव इधन नीती लागू करने वाला देश का पहला राज कौन सा है जेव इधन नीती लागू करने वाला देश का पहला राज बताना है आपको प्रश्न क्रवांक 11 तब आपका बिल्कु सही आंसरों का राजिस्थान ठीक है जियो इधन नीती लागू करने वाला पहला जो देश राज्ज है वो है राजिस्थान जंघारकंट राज गंगा नदी संरक्षन प्रादीकरण गटे थुआ तो कब हुआ? प्रस्टें किरमांक वारा और राई ard आंसर ऊगा वर्स 2009 मैं अंग्ला कुष्चर ने जल प्रिदूसर निवारन तथा नेंतना दिलियं म्लागो हुआ जल पर दूसर नेवारन तथा नेंत्रन अदिलियं अब लागूगा तो कभ हुआ तब आपका बिलकुस ही आंसर है 1904 में कभ हुआ 1904 विस्तु जल्दीबस मनाये जाता है प्रश्न किर्वांग 15 विस्तु जल्दीबस कब मनाये जाता है तो राइट आंसर होगा वाई समार्ज को विश्टो जल दिबस मनाय रहाता है ठीक है भारत सरकार दोरा केंद्री एक गंगा प्रादिकरण का गठन कप किया गया प्रश्निक्रमांग 16 का उत्र बताना है तो राइट आंसर हो जाएगा आपका 1985 में कप किया गया 1985 अंगला कोचे ने सितंबर 1995 में किसका नाम बदल कर राश्टी एक नदी संरक्षन प्रादिकरण कर दिया गया तो किसका नाम बदल कर कर दिया गया 1995 में तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा केंद्री एक गंगा प्रादिकरण का 1995 में नाम बदल कर कर दिया गया राश्टिये नदी संरक्षन प्राधिकरण ठीक है अंगला कोश्चनले को राश्टिये गंगा नदी वेसिन प्राधिकरण का गठन का वुगा प्रश्ण किरमांग अठारा तब 18 का उत्तरों का फर्वरी 2009 में कब किया गया फर्वरी 2009 में किया गया थीक है किस परियावन विद को जल पुरुष कहा जाता है प्रश्निक्रमांग 19 किस परियावन विद को जल पुरुष कहा जाता है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा राजेंद्र सेह ठीक है राजेंद्र सेह को जल पुरुष कहा जाता है पीने के पानी को सुध्ध करने के लिए प्रियोग में किसे लाया जाता है पीने के पानी को सुध्ध करने में प्रियोग में लाया जाता है तो किसे लाया जाता है प्रश्निक्रमान की 20 तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा किलोरीन को किलोरीन को प्रियोग में लाया जाता है ठीक है गंगा नदी डॉल्फिन सर्रक्षन कारिक्रम आरंब किया गया था तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो 1997 में ठीक है डॉल्फिन सर्रक्षन कारिक्रम आरंब किया गया था तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो 1997 राष्टिए जडी जिऊ बताना है तो कौन सा है? तब आपका बिल्कुष औश़ी आंचर होका डॉलफिन ठीक है? अंगला क्वेश्चन ने पोच्णाओ का राष्टिए संस्थान इस्थे थे तो कहां इस्थे थे? प्रश्निक्रमांत कटेई पोष्णल का राश्टी है संस्तान तब आपका बिलकुछ सही आंसर होगा कहा पर है एहदराबाद में पोष्णल का राश्टी है संस्तान है है एहदराबाद विश्ट्व परिवेश दिवस कम मनाया जाता है प्रश्निक रमांग 24 तो राइट आंसर क्या हुझाएगा, पांच अक्टूबर को विस्द। पर्वेस दिवस मनाया जाता है, ठीके, अंग्ला question, विस्द तमबाकू निरोद दिवस मनाया जाता है, 25, 25, 25, विस्द। तमबाकू उन्दरोद दिवास और बाइस माई को जिय विद्था दिवास ठीक है याद रखना है तो कहां पर इस्ते थे थे तो कहां पर इस्ते थे 26 26 का आपका बिल्कुष सही आंसर होगा जोधपुर में केंद्रीय सुस्क छेट रनुसंदान संस्तान जोधपुर इंडियान इन्स्ट और अज्याइन इनवर्नमेंट अवस्ते थे कहां पर आवस्ते थे इंडियन इसिट्यूट ऊफ एक 오े इंड एन एन्वार्नमेंट अवस्ते थे तो कहां परावस्ते थेप रश्चनग्रमंट 27 27 और 27 का आपका राइट आंसर होगा नई दिल्ली में कहां परवस्ते थे नई दिल्ली पिरतिस्टित टाइलर पुरुसकार जिस छेत्र में प्रदान किया जाता है वह है टाइलर पुरुसकार के छेत्र में प्रदान किया जाता है 28 तो राइट आंसर हो जाएगा परियावरन सर्रक्षन के छेत्र में यह पुरुसकार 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 प्रुष्कार प्रदान किया जाता है अंगला कोस्चन है दोस्तों आपका भारत का राष्टिय सामुद्रिक पार्क इस्तित है तो कहां इस्तित है प्रश्निक्रमांग 30 भरत का राश्ट्री ये सामुद्रिक पार्क इस्तेते एस्तेते कच्छ की घाड़ी में अंगला कॉस्चन स्वपोसी इस्तर पर उत्पादन को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है प्रश्निक्रमंग 31 तो राइट आंसर होगा प्राथ में को उत्पाद अक्ता क्या कहा जाता है प्राथ में को उत्पादक्ता स्वपोसी इस्तर पर उत्पादन को कहा जाता है प्राथ में के उत्पादक्ता अंगला है जिवधारियों के कार्वनेक और अकार्वनेक बातावरन और पारिस्थित की संबंधों पारिष्थित्की संबंदों के अध्यन को पारिष्थित्की अथवा पारिष्थित्की विज्ञान कहा जाता है एकतन किसका है यह परिवासा किसने दिये जियोधारियों के कार्मनेक और अकार्मनेक बातावरन और पारिश्थित्की संबंधों के अध्यान को पारिश्थिकी अत्वा पारिश्थिकी विज्ञान कहा जाता है यह प्रश्णिक्रमांग 32 का जो उत्तर है वो अर्नेस्ट हैकेल किसने कहा यह परिवास दिया अर्नेस्ट हैकेल सामने तो उत्तर बताना है आपको उत्र हो जाएगा वर्स 1935 में एजी टांसले द्वारा 1935 में एजी टांसले द्वारा सर्पर्थम पाइस्त्की की संकर्पना प्रस्तावित की गई ठीक है अंगला क्वेश्चन देखो घास इस्तल वन तथा द्वारान है तो किस चीज के उधाराण है घास इस्तल वन तथा मरुस्तर द्वाराण है रश्य निकर्मान 34 का इस्तलिय पारस्तितिक तंत्र के कास स्तल तथा वन तथा मरुस्तल उधारण है तो किसके हैं स्तल ये पारस्तितिक तंत्र के प्रतिवी के सरवादिक छेत पर फैला हुआ पारस्तितिक तंत्र है प्रतिवी के सरवादिक छेत पर फैला हुआ पारस्तितिक तंत्र है तो वो तंत्र है सामुद्रिक, कौन सा तंत्र है, सामुद्रिक तंतर है, जो सर्वाद एक छेत्रपण फैला हुगा है भारत में पारस्थिद्की असंतुलेंग का प्रमोख कारण आपको बताना है और राइट आंसर आपको होगा बनोन मूलन, ठीक है, बनोन मूलन पास्त की असन्पुलन का प्रमोख कारण माना जाता है, निर्जियू कारवनिक तत्वों को अकारवनिक योगकों में तोड़ते हैं, तो कौन तोड़ते हैं, निर्जियू कारवनिक तत्वों को अकारवनिक योगकों में तोड़ते हैं, कौन, 37 का अंसर, तब आपका बिल्कु सही आंसरों को आप घटक, कौन तोड़ते हैं, आप घटक, ठीक है, अंगला question देखेंगे, ऐसे पदार्थ, जिनके ऑक्सी करन के पस्चात, जियुदहारियों को उर्जा प्राप्त होती है, कहे जाते हैं, ऐसे पदार्थ, जिनके ऑक्सी करन के पस्चात, जियुदहारियों को उर्जा प्राप्त होती है, वे पदार्थ क्या कहे जाते हैं, प्रश्न किरमां 38, और राइट आंसर होगा, खाद पदार्थ, क्या कहे जाते हैं, खाद पदार्थ, जिनके ऑक्सी करन के पस्चात, जिय जीवभार का प्रामेड जिस पारस्थतिक तंत्रे को लट जाता है वो उस पारस्थतिक तंत्रे का नाम बताना प्रश्ण किरमांग 39 तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा तालाव ठीके यूके लिप्टस को उसकी अत्यादिक जल गरन सकती के कारण गोसित किया गया प्रश्ण करमांग 40 तो राइट आंसर हो जाएगा परैयावरण का सत्रु या परैयावरण का दुसमन, ऐसा भी आता है कि पर्यावरण के दुसमन किस ब्रक्ष को माना जाता है तो वो माना जाता है UK डिप्टस को है ना क्योंकि इसकी जो है अत्या देख जल ग्रहन सक्ती के कान ऐसे परियावन का दुस्मन कहा जाता है अंगला कोश्चन इस्तिर जल की आवास को क्या कहा जाता है प्रश्निक रमाग 41 इस्तिर जल की आवास को क्या कहा जाता है तो right answer आपका हो जाएगा lentic avas, ठीके, इस्थिल जल की avas को कहा जाता है lentic avas अंगला देख लेते, बहते जल की avas को क्या कहा जाता है, बहते जल की avas को 42 का उत्तर तो वो कहलाता है लोटे का आवास ठीक है वहते जल की आवास को लोटे का आवास कहा जाता है दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रमित छेत्र कहलाता है क्या कहलाता है प्रश्निक्रमांग 43 23 दो भिन सवुदायों के बीच का जो संक्रान्ती छेत्र है उससे क्या कहा जाता है प्रश्निक्रमंग 43 तब आपको बिल्कुँ सही आंसर होगा एकोटॉन क्या कहा जाता है एकोटॉन ठीक है हर पोषण इस्तर पर उर्जा की मात्रा गटती है या फिर बढ़ती है चवालीस का उत्र बताना है आपको तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा घटती है बन सल्लक्षन इस्तर पर उर्जा की मात्रा गटती है बन सल्लक्षन अदिनियम लागू किया गया तो कब किया गया बन सर्रक्षन अधिनियम प्रश्निक्रमा 45 का उत्तर तब आपका बिलको सही आंसर होगा वर्स 1980 में बन सर्रक्षन अधिनियम लागू किया गया ति नवी करनी उर्जा गेर परंपरागत उर्जा के स्त्रोथ हैं तो कौन है चार विकलत हैं आपके सामने चार से एक का चैन करन नवी करनी उर्जा गेर परंपरागत उर्जा के स्त्रोथ कौन है तब आपका बिलको सही आंसर होगा तोर उर्जा पवन उर्जा जल उर्जा ज्वारी उर्जा ठीक है भूतापिय उर्जा और वायो गैस उर्जा ये जो उर्जा है दोस्तों ये क्या है नवी करनी उर्जा कि स्रोफ है है अब आपका 2011 MPTatten में कॉस्टन आया था कि निवन नमे से बताएं कौन सा बाइंत और नभी करनी ऊठुज़ा का तो आपको पता हो निचे आप anawuhi करनी ऊठिट fik कौन से है और नभी करनी ऊठिट कि श्रोफ कौन से है थेक है अंगला question है दोस्तों CNG का प्रमुक संगठन है आपको बताना है CNG का प्रमुक संगठन है तब आपका right answer क्या होगा CNG का प्रमुक संगठन कौन सा है प्रश्निक्रमांग 47 और आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका methane b10 जो है kg का प्रमुक संगठन क्माना जाता है तो याद रखना है स्वेथ महादीप कैसे कहते है about Esto говорить अग्द् эфф को आपका बिलकूँ सही आंसर क्या होगा स्वेथ महादीप स्वेथ महादीप कहा जाता है अंतार्क्त का महादीप को ठीक है अंतार्क्त का महादीप को स्वेत महादीप के नाम से भी जाना जाता है सबसे छोटा महादीप कौन सा है प्रश्मिक्रमाग 49 बिल्को सरल आंसर सभी का आंसर सही आन चाहिए तो आपका बिल्को सही आंसर होगा ऑस्टेलिया जो है दोस्तों के सबसे छोटा महादीप माना जाता है ऑस्टेलिया खोटी नाइन का उत्र ऑस्टेलिया ठीक है अंगला कोस्टिन देखलो विस्तो का दूसरा सबसे बड़ा महादीप कुनसा है प्रश्णिक्रमांग 50 विस्तु का दूसरा सबसे वड़ा महादीप बताना है आपने पड़ा होगा कि विस्तु का सबसे वड़ा जो महादुईप है वो महादीप है एसिया महादीप ठीके लेकिन बात करें विस्तु का दूसरा सबसे वड़ा महादीप किसी कहा जाता है पक्षियों का महादीब तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा पक्षियों का महादीब दक्षिन अमेरिक्या किसी कहा जाता है दक्षिन अमेरिक्या को कहा जाता है पक्षियों का महादीब याद रखना है सभी को विस्तु का सबसे उंचा पठार कौनसा है MP3 2011 में प्रश्न पूछा गयाता है विस्तु का सबसे उंचा पठार 52 का अंसर तब आपका बिल्कु सही अंसर क्या हो जाएगा पामीर का पठार ये विस्तु का सबसे उंचा पठार माना जाता है दोस्तु विस्तो का सबसे उंचा फिलोरी कल्चर संबंदित है तो किसे संबंदित है फिलोरी कल्चर आपने बहुत सी चीज़ें पढ़ी है हारतिकरांती पढ़ी है है ना और भी एपी कल्चर पढ़े है ऐसी बहुत सारी चीज़ें पढ़ी है है ना बर्मी कल्चर तो आपको फिलोरी कल्चर बताना है किसे संबंदेते फूल उत्पात से किसे संबंदेते फूल उत्पात से संबंदेते फिलोरी कल्चर यूरोप का गर्म कंबल किसे कहा जाता है प्रश्मिक्रमा 54 का अंसर यूरोप का गर्म कंबल किसे कहा जाता है तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा दोस्त तो आपका बिलकुस सही आंतर होगा प्राय दीपों का प्राय दीप कहा जाता है यूरोप महादीप को ठीक है यूरोप को प्राय दीपों का प्राय दीप कहा जाता है यूरोप अंगला है सरवाद एक भूकंप बाला देश कौनसा है प्रश्णिक रमाग 56 सरवाद एक भूकंप बाला देश बताना है और आपका बिलकुँ सही आंतर होगा जापान जापान दोस्तों सरवाद एक भूकंप बाला देश है कौनसा जापान ठीक है प्रतिवी और सूर के आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा तो फूर क्या कहलता है प्रति पी और सूर के भीच चंध्रमा का आ जाना शूर क्या लाता हैठ क है अंगला घौसचन देखो किस ग्रह का घनतनी तो जलसे भी कम है तो किस ग्रह का घनत पा देखण है जलसे भी कम वो उसा सबसे चोटा ग्राय है लेकिन आपको बताना है कि जल से भी कम घनत्तो है तो वो सनी का है किसका है शनी शनी ग्राय का सिगरेट के धुए में मुख प्रदूसक कौन है सिगरेट के धुए में मुख प्रदूसक आपको बताना है 59 का अंसर तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा दोस्तों कार्बन मोनो आकसाइड और बेंजीन ये क्या है चिगरेट के धुए के मुक प्रदूशक माने आते हैं 59 का आंसर हो जाएगा कार्बन मोनो आकसाइड और बेंजीन गोवर गैस का मुक घटक है तो कौन सा है गोवर गैस का मुक घटक बताना है तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा मीथेन मेथेन जो है कि गोवर गैस का मुक घटक माना जाता है प्रश्निक्रमांग 60 का आंसर प्रत्वी का जुडबा ग्रह किसे कहा जाता है 61 पूचा गया था MPT 2011 में प्रत्वी का जुडबा ग्रह किसे कहा जाता है तो आपका बिल्कुश सही आंसर क्या होगा उत्तर होगा दोस्तों सुक्र है ना प्रत्वी का जुडबा ग्रह प्रत्वी की मेहन ठीक है तो सुक्र आपका बिल्कुश सही होगा क्रितिम बर्षा के लिए उत्तरदाई है तो क्या उत्तरदाई है क्रितिम बर्षा के लिए राइट होगा सिल्वर आयोडाइड सिल्वर आयोडाइड क्रितिम बर्षा के लिए उत्तरदाई माने जाती है सिल्वर आयोडाइड ठीक है ओज़ोन सर्रक्ष्न को रोकने के लिए Montreal Protocol समझोता कब हुआ था yin प्रश्णिक क्रवांग 64 जो होता है वो चिकन गुनिया रोग का बाहक होता है अंगला है पत्तियों का हरा रंग होता है किसके कारण होता है पत्तियों का आपने देखेंगे पेड़ पौदे की जो पत्तियां होती है उनका हरा रंग क्यों होता है आपको बता होनी चाहिए तब आपका बिल्कों सही आंसर होगा किलोरो फिल के कारण काई के कारण हो जाएगा किलोरो फिल के कारण हो जाएगा ठीक है पत्तियों का खारा रंग अंगला है सूक्ष में जीव विग्यान का पिता कौन है सूप्ष में जियू विज्यान का पिता बताना है प्रश्निक्रमांक 66, सूप्ष में जियू विज्यान का पिता कौन है? तब आपका बिल्को सही आंसर होगा है लूई पास्चर, कौन है लूई पास्चर, सूप्ष में जियू विज्यान का पिता है लूई पास्चर अंगला है केंद्रिय चावल अनुसंदान संस्थान कहां पर इस्थेते हैं प्रश्ण किरमाउंग 67 का आंसर बताएंगे तब आपका बिल्कुश सही आंसर होगा केंधरिये चाउल नुसंदान संस्तान है कटक ठीक है, कटक में हैं याद रखेंगें conversation- काल्यों गाजर में लाल नारंगी रंग किस तत्तु की कारण होता है 68 लाल नारंगी रंग किस तत्तु के कारण होता है गाजर में तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा कैरोटीन के कारण, काई की कारण होता है, कैरोटीन के कारण, महत्पूर्ण प्रश्ने 68, भुरून विज्ञान के जनक कौन है, प्रश्ने क्रमांग के 69, भुरून विज्ञान के जनक, तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा ब्रून विज्ञान के जनक है प्रोफेसर पी माहिस्वरी ठीक है प्रोफेसर पी माहिस्वरी ये ब्रून विज्ञान के जनक माने जाते है मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी कौनसी है मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी बताना हमें प्रश्निक्रमांग 70 तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा फीमर जांग की जो फीमर होती है ये मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी मान जाती है मूत्र का हलका पीला रंग किस कारण होता है मूत्र का हलका फीरा रंग किस कारण होता है 71 तो आपका बिल्कुँ सही आंसर हुआ यूरो क्रॉम के कारण काई के कारण यूरो क्रॉम के कारण जो है मूत्र का रंग हलका फीरा रंग का होता है किस रोग में प्रेट प्लेट्स की संख्या कम होने लगती है प्रश्निक्रमांग 72 का उत्र बताना है वो रोग बताना है जिसमें प्लेट टेट्स की संख्या कम होने लगती है तो 72 का आंसर आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर होगा डैंगु रोग कौनसा होगा डैंगु बास्पो सर्जन की दर मापी जाती है प्रश्न क्रमांग 73 यह मापी जाती है पोटो मीटर से कैसे पोटो मीटर बास्पो सर्जन की दर मापी जाती है पोटो मीटर से अंगला कोस्चन दिखलो भारी जल का अनुसूत्र क्या है भारी जलका अनुसूत्र बताना है प्रश्निक्रमांग 74 तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा H2O यह क्या है तो यहाँ पर आपको सुदाना है दोस्तों भारी जलका जो अनुसूत्र माना जाता है वो D2O माना जाता है क्या माना जाता है? D2O लेकिन जलका माना जाता है तो H2O ठीक है यह जलका लिखा हुआ है जलका होता है H2O और D2O यह भारी जलकानुस उत्र है ठीक है इसको याद रखेंगे सबी लोगों को याद रखना है सुद्य जलका pH मान होता है सुद्य जलका pH मान बताना है आपको कौन सा होता है 75 का सुद्ध जल का PH मान तब आपका बिल्कुष सही आंसर होगा कितना 7 साथ होता है सुद्ध जल का PH मान प्रतिवी दिबस कम मनाय जाता है प्रश्निक्रमांग 76 बिल्कुष रहल सभी को आना चाहिए तो उत्तर आपका हो जाएगा क्या 22 अप्रेल को प्रतिवी दिबस मनाय जाता है अब दो तो आपको बताना है प्रतिवी दिबस 2020 का बिस्साय क्या है क्या था प्रतिवी दिबस अभी अप्रेल में मनाय गया 22 अप्रेल को और 2020 की जो थीम थी वो क्या थी 77 प्रश्न है और उत्तर कमेंट में लिखना है तो उत्तर होगा climate action ठीक है प्रतिवी देवस 2020 का theme थी अंगला है दोस्तो भारत का उत्तरी बिंदु बताना है आपको भारत का उत्तरी बिंदु भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है तब आपका बिल्कुस सही आंसर क्या होगा इंद्रा कॉल इंद्रा कॉल जो है यह वारत का सबसे उत्तरी बिंदु माना जाता है भारत का सबसे ठेंडा पठार कौन सा है 79 भारत का सबसे ठेंडा पठार बताना है हमें तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा लद्दाग, यह भारत का सबसे ठंडा पठार माना जाता है दोस्तों, सबसे ठंडा पठार लद्दाग संसार की छत किसे कहा जाता है, एट्टी का उत्रवताना है तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा पामीर का पठार, पामीर के पठार को पहा जाता है संसार की छत, भारत की सबसे लंबी इस्थल, सबसे लंबी इस्थल सीमा किस देश के साथ है, भारत की सबसे लंबी इस्थल सीमा किस देश के साथ है, प्रश्निक्रमां केट्टी बन, तो किस देश के साथ है वांगला देश के साथ है बात की सबसे लंबी इस तलसीमा वांगला देश के साथ है अंगला कोश्चन विस्तु का सबसे अधिक जनसंक्या घनत वाला मरुस्तल कौन सा है विस्तु का सबसे अधिक जनसंक्या गनत्त वाला मरुस्तल बताना इस 82 का प्रश्ण तो आपका बिल्कुस सही आंसर होगा थार, थार मरुस्तल जो कि भारत में है और विस्तु का सबसे अधिक जनसंक्या गनत्त वाला मरुस्तल बताना जाता है थार, दुद्वाराश्टी उध्यान इस्तित है, तो कहां पर इस्तित है, प्रश्निक्रमांग 83, दुद्वाराश्टी उध्यान, तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा, उत्तर प्रदेश में दुद्वाराश्टी उध्यान, ठीक है, खेरा किस फसल का रोग है, प्रश्नि ठीक है खेरा पूचा जाता है खेरा किस पसल का रोग है तो यह धान का रोग माना जाता है टिक का किस पसल का रोग है टिक का प्रश्निक्रमांक 85 टिक का किस पसल का रोग है उत्तर हो जाएगा आपका मुंग फली ठीक है मुंग फली का रोग है टिक का अंगला कोस्चिन दोस और आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा 20 मार्च को ठीक है 20 मार्च को मनाये जाता है 20 गोरहिया दिवस 20 मिर्दा दिवस का मनाये जाता है प्रश्निक्रमांग 87 20 मिर्दा दिवस सही आंसर है 5 दिशंबर को का मनाये जाता है 5 दिशंबर को 20 मिर्दा दिवस वर्चा की भूने गोल होने का कारण क्या है प्रश्च्ट तनाव किस महादीप से ओकर विशूबत, कर्ट और मकर्ट तीनो रिखाएं गुजरती है तो कौन से महादीप से ओकर गुजरती है प्रश्च्ट तनाव तब आपका बिलकुंग सही आंसर होगा फ्री का महाधीप से होकर के विशुवत करक और मकर इट तीनों ही रेखाये गजरती हैं जुगाली करने वाले पस्ओंओं से किस ग्रीन हाउस गेस का जो निस्थरण होता है है वह आपको बताना है जुगाली करनेवाले पसमों से किस ग्रीन हाउस गेस का निस्तानड होता है प्रश्नी करमांक 9 टी कि ऑर आपका बिलको सही आंसर होगा किशन होता है तो मिकल दोइसर पर यहां पर हमारे महत्पूर gjू पर हमने चर्चा की जो कि हमारे परियावन से संबन देते, रोज 16 बज इसी प्रकार आपकी क्लास दरंतर लगेगी, हैना Instagram से आपको जुड़ा रहना है, सर्च करना है सुमिजेन, Self-Study Classes, WhatsApp नमबर दिया है, तो WhatsApp पर भी आप संपर कर सकते हैं, ठीक है, YouTube पर Self-Study Classes, आपको नीचे चैनल का नाम दिख रहा हो और Telegram ग्रूप से जुड़ने के लिए सर्च करना है, IAS Study Trick ठीक है, वीडियो को लाइक करके, शेर अबस्त करें दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, जै हैं